बातियों आज का भारत दुनिया में एक नए केटलिक एजन्ट की रूपतर उभर रहा है और इसका प्रभाव हर सेक्टर में दिखेगा ग्लोबल ग्रोथ के प्रोसेस को तेज करने के लिए भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल पीस के प्रोसेस को तेज करने के लिए भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल क्लाइमेट एक्षिन को स्पीड अप करने में भारत का रोल अहम होगा Global Skill Gap को दूर करने में वारत का रोल अहम होगा Global Innovations को नई दिशा देने में वारत का रोल अहम होगा Global Supply Chain में Stability के लिए वारत का भूमी का अहम होगा साथियों भारत के लिए शक्ती और सामर्च का अर्थ है भारत के लिए शक्ती और सामर्च का अर्थ है ग्यानाय दानाय चेर रक्षणाय याने नौलेज इत पर शेरिंग, वेल्ट इत पर करींग, पावर इत पर प्रोटेक्टिंग. इसलिए भारत की प्राथिक्ता, दुनिया में अपना दबाव बढ़ाने की नहीं, अपना प्रभाव बढ़ाने की है. हम आप की तरह जलाने वाले नहीं, हम सूरत के कीरण की तरह रोशनी देने वाले लोग हैं. हम विश्व पर अपना दबदबाद नहीं चाहते हैं, हम विश्व की समृद्धि में अपना सहीयोग बढ़ाना चाहते हैं. योग को बढ़ावा देना हो, सुपर फूर्ड, मिलेट्स को बढ़ावा देना हो, मिशन लाइप यानि लाइफ टाइल पर एंडवार्मेंट का वीजन हो, भारत जीडिपी सेंट्री ग्रोथ के साथ ही, हुमन सेंट्री ग्रोथ को भी प्राश्पिक्ता दे रहा है. मेरा आप से भी आग रहें, यहां मिशन लाइप को जांदा से जांदा प्रमोट करिए, हम अपनी लाइफ टाइल में थोड़े से बढ़लाव करके भी परियावरन की बहुत मदद कर सकते हैं. शायद आपने सुना होगा और हो सकता है, आप मैंसे कुछ लोगोंने इनिस्टेटिव लिया भी हो, आज कल भारत में एक पैड मा के नाम, अपनी मा को याद करते हुए एक पैड लगाना, मा जिन्दा है तो साथ ले जाना, मा नहीं है तो तस्वीर ले जाना, एक पैड मा के नाम लगाने का अभियान, अद्देश के हर कोने कोने में चल रहा है। और मैं चाहूंगा, आप सभी यहां भी ऐसा अभियान चलाएं। यह हमारी जन्मदाता मा और धर्ती मा दोनों का यश्व बढ़ाएंगा। साथियों, आज का भारत बड़े सपने देखता है, बड़े सपनों का पीछा करता है। अभी कुछ दिन पहले ही पेरिस ओलेंपिक खत्म हुए है। अगले ओलेंपिक्स का होस युएसे हैं। जल्द ही आप भारत में भी ओलेंपिक्स के साक्षी बनेंगे। हम 2036 के अलेंपिक्स की मैजमानी के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। स्पोर्ट्स हो, बिजनेस हो या फिर एन्वार्मेंट, एंटर्टेंड्मेंट। आज भारत बहुत बड़े आकर्षन का केंद्र है। आज IPL जैसी भारत की लिग्स दुनिया की टॉप लिग्स में से एक है। भारत की फिल में ग्लोबली धुम मचा रही है। भारत आज ग्लोबल टुरिजम पे भी पर्चम लहरा रहा है। दुनिया के अलग अलग देशों में भारत के त्योहार मनाने की होड है। मैं देख रहा हूँ इन दिनों हर शहर में लोग नवरात्री का गर्मा सीख रहे हैं। ये भारत के प्रति उनका प्यार है। साथियों आज हर देश भारत को जादा से जादा समझना चाहता है। जानना चाहता है। आपको एक और बात जानकर खुशी होगी। कल ही अमेरिका ने हमारे करीब तीन सो पुराने जो सिलालेक और मुर्तियां थी। जो कभी हिंदुस्तान से कोई चोरी कर गया होगा। कोई 1500 साल पुरानी कोई 2000 साल पुरानी तीन सो सिलालेक और मुर्तियां भारत को लोटाई है। अभी तक अमेरिका ऐसी लगबग पांचो धरोहरें भारत को लोटा चुका है। यह कोई छोटी सी चीज लोटाने का विशे नहीं है। यह हमारी हजारों वर्षों की विरासत का सम्मान है। यह भारत का सम्मान है। और यह आपका भी सम्मान है। मैं अमेरिका की सरकार का इसके लिए बहुत आभारी हूँ। साथियों, भारत और अमेरिका की पार्टनर्शिप लगातार मजबूत हो रही है। हमारी पार्टनर्शिप ग्लोबल गुड के लिए है। हम हर छेत्र में सयोग बढ़ा रहे हैं। और इसमें आपकी सहुलियत का भी ध्यान है। मैंने पिछले साल ये गोशना की थी कि सियेटल में हमारी सरकार का नया कॉंसलेट खोलेगी। अब ये कॉंसलेट शुरू हो चुका है। मैंने दो और कॉंसलेट खोलने के लिए आपके सुजाओं मांगे थे। मुझे आपको ये बताते हुए खुशी है कि आपके सुजाओं के बाद भारत ने बोस्टन और लोस एंजलस में दो नए कॉंसलेट खोलने का निर्ड़े लिया है। मुझे युनिवर्सिटी अफ हुस्टन में थिरु वल्लु वर्थ चैर अप तमिल स्टडिश को। एनाउस करने की भी खुशी है। इससे महान तमिल संथ थिरु वल्लु वर्थ का दर्शन दुनिया तक पहुताने में और मदद मिलेगी। साथ्यों आपका ये आयोजन वाकई शांदार रहा है। यहां जो कल्टरल प्रोग्रम हुआ वह अदबूत था। मुझे ये भी बताया गया है कि इस इवेंट के लिए हजारों लोग और भी आना चाहते थे। लेकिन वेन्यू छोटा पड़ गया। जिन साथ्यों से मैं यहां मिल नहीं पाया। उनसे मैं ख्शमा चाहता हूं। उन सभी से अगली बार मुलाकात होगी। किसी और दिन, किसी और वेन्यू भर। लेकिन मैं जानता हूं। उत्सा ऐसा ही होगा। जोश ऐसा ही होगा। आप ऐसे ही स्वस्त रहे। सम्रुद्ध रहे। भारत अमेरिका दोस्ती को ऐसे ही मजबूत करते रहे। इसी कामरा के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे साथ भोले भारत माता की। भारत माता की। भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद। रहे। अजैंल